हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jacpur पे। बच्चों आज के इस वीडियोस में हम डिस्कस करने वाले हैं वर्ग आठ का एक्सरसाइज 4.1 का math में। ठीक है बच्चों, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है आपके लिए। अगर आप hamare chainal पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। ठीक है बच्चों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का क्लास। देखिए आज के इस क्लास में आपको मान ज्ञात करने के लिए कहा गया है, जिसमें सवाल नंबर एक में आपको कहा गया पाँच पे पावर क्यूब। ठीक है बच्चों, पाँच पे पावर कितना है बच्चों, क्यूब, यानी कि पाँच पे पावर तीन है। तो इसको बच्चों हम लोग लिख सकते हैं पाँच गुने पाँच गुने पाँच, यानी कि तीन बार लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पे लिखा गया है। ठीक है बच्चों, यहाँ पर भी लिख करके बता दिया गया है कि पाँच पे पावर क्यूब का मतलब होता है कि उसी संख्या को आपको तीन बार लिखना है गुना करके। ठीक है बच्चों, उसके बाद आपको गुना किस तरह से करना है ध्यान से देखिए। जब हमने लिखा पाँच पे पावर तीन, तो आपको लिखना है पाँच गुने पाँच गुने पाँच। ठीक है बच्चों, तो इसको आप इससे गुना कीजिएगा तो पाँच को पाँच से गुना कीजिएगा तो यहाँ तक का वैल्यू हो जाएगा आपका पच्चीस। अब बच्चों पच्चीस को पाँच से गुना करना है, ठीक है, तो पच्चीस पंचे कितना हो जाएगा बच्चों, एक सौ पच्चीस। ठीक है ना बच्चों, तो यहाँ पर आ गया बच्चों आपका एक सौ पच्चीस। तो यहाँ पर आपको बना दिया गया, आप इस तरह से उतार सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए नेक्स्ट सवाल पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट सवाल है माइनस सेवन पे पावर क्यूब। ये जो है हमारा नेक्स्ट सवाल है कि माइनस सेवन है, ठीक है ना, और उस पर पावर है तीन, यानी कि अब आपका जो है माइनस के साथ होगा। ठीक है, तो माइनस सेवन पे पावर तीन है, यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस सेवन पे पावर तीन है, तो आपको यहाँ पे माइनस सेवन, ठीक है, गुना माइनस सेवन गुना माइनस सेवन। अब आप कहेंगे कि ब्रैकेट में क्यों लिया जा रहा है, तो ब्रैकेट में बच्चों इसलिए लिया जा रहा है कि अगर हम ब्रैकेट नहीं लेंगे तो ये दो चिन्ह एक साथ टकरा जाएगा, ये माइनस ये गुना दो चिन्ह एक साथ कैसे रहेगा, इसीलिए इसे ब्रैकेट में लिखा गया है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आपको लिखना है। यहाँ पे देखिए मैंने लिख दिया है माइनस सेवन पे पावर तीन को हमने तीन बार गुना करके लिखा है यहाँ पे, ठीक है, ये वाला देखिए। ठीक है बच्चों, इसके बाद आपको करना क्या है, इसको पार्ट बाय पार्ट गुना करना है। आप सबसे पहले इसको इससे गुना कीजिए, तो सात को सात से गुना कीजिएगा तो बच्चों उनचास आएगा, और ये माइनस और ये माइनस मिलकर क्या हो जाएगा बच्चों, प्लस हो जाएगा। तो प्लस का उनचास मैंने यहाँ पे लिख दिया क्योंकि प्लस लिखा नहीं जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे उनचास हो गया। तो यहाँ से यहाँ तक जब हमने गुना किया तो यहाँ पर वैल्यू आपका उनचास बन गया। अब उनचास को गुना करना है बच्चों माइनस सात से, ठीक है बच्चों, तो जब हम उनचास को माइनस सात से गुना करेंगे तो ये माइनस वाले को पहले छोड़ दीजिए, पहले सात को नौ से गुना कीजिए, नौ सत्ते तिरसठ का तीन, हाथ में बचेगा बच्चों छः, और सात चौके अट्ठाईस, अट्ठाईस और छः बच्चों हो जाएगा मिला करके चौंतीस। तो ये तो आपका तीन सौ तैंतालीस आ गया, लेकिन यहाँ पे प्लस है और यहाँ पर माइनस है, तो प्लस माइनस मिलके क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस हो जाएगा। तो माइनस तीन सौ तैंतालीस इसका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आपको समझ में आ गया है किस तरह से कि इसको सॉल्व करना है। तो ये वाला देख लीजिए, आपका ये सवाल बनकर बिल्कुल तैयार है, माइनस तीन सौ तैंतालीस इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया है किस तरह से इसका आंसर देना है। चलिए तीसरे सवाल पे चलते हैं। बच्चों हमारे तीसरे सवाल में आपको कहा जा रहा है, इस वाले सवाल को बच्चों ध्यान से समझिएगा वरना आपको समझ में बिल्कुल भी नहीं आएगा। ठीक है बच्चों, देखिए सबसे पहले अगर कोई भी नंबर्स एक बटा दो है, ठीक है, जब हम इसे ऊपर ले जाएंगे ना बच्चों तो ये माइनस में हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस में हो जाएगा। ठीक है, अगर कोई नंबर माइनस में है, अगर हम उसको माइनस को ख़त्म करना चाहते हैं तो इसको एक बटा दो लिख देंगे। ठीक है, और एक बटा दो है उसको ऊपर ले जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएगा। पहली बात। दूसरी बात बच्चों, एक बात और याद रखना, कोई भी नंबर अगर उसके नीचे कुछ नहीं तो उसके नीचे एक छिपा हुआ रहता है। हम चाहें तो दो बटा एक को दो भी लिख सकते हैं और दो को हम दो बटा एक भी लिख सकते हैं। ठीक है, ये बातें आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहले देखिए बच्चों, यहाँ पर आपका था एक बटा तीन पे पावर माइनस चार था। ठीक है बच्चों, तो हमने क्या किया, हमने ये एक ऊपर को ख़त्म करने के लिए माइनस तीन लिखा और माइनस चार लिखा। तो ये वाला जब ब्रैकेट हटेगा बच्चों तो ये माइनस माइनस मिल करके प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो माइनस माइनस मिल करके क्या हो गया बच्चों, प्लस हो गया। यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से पहले लिखा। ठीक है, उसके बाद जब ये वाला ब्रैकेट मैंने हटाया तो यहाँ पे आ गया थ्री और थ्री पे पावर आ जाएगा फोर, यानी कि माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा। बच्चों अब यहाँ पर हो गया थ्री पे पावर फोर, थ्री पे पावर फोर का मतलब हो गया तीन को चार बार आपको गुना करके लिखना है। ठीक है, तो चार बार जैसे आप गुना करके लिखेंगे तो यहाँ पर आप गुना करेंगे तीन तिया नौ, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी। तो बच्चों यहाँ पर मिलाकर हो जाएगा आपका इक्यासी और इक्यासी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं बच्चों आज का क्लास आपको बिल्कुल पसंद आया है। क्लास पसंद आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अपने अगले क्लास में। Thank you.